इसका भी A will be the right answer. Okay, चलिए, यह अंधी दौड़ पारिवारिक जीवन के लिए क्यों हानिकारक है? तो क्यों हानिकारक है? तो वो देखिए यहाँ पर option number, option number B होगा। अब देखिए ये फंसने वाला है, दे दिया है उत्तर आपके सामने, क्या है कि अंधी दौड़ पारिवारिक जीवन के लिए क्यों हानिकारक है। अब आपने गद्यांश को अगर बढ़िया से पढ़ा होगा तो आप मारेंगे, क्या मारेंगे कि ये मारेंगे कि पारिवारिक रिश्तों में दरार आ गई है, क्यों? क्योंकि इस गद्यांश के बीच में है तो आप ये मार देंगे। लेकिन ध्यान दीजिए भाई, यहाँ पर जब रिश्तों की बात कर रहे हैं तो भाई भाई भी तो रिश्ता है, यानी भाई भाई में दुश्मनी बढ़ गई तो फिर कंफ्यूज, इसको मारेंगे या इसको मारेंगे। फिर परिवार में एकता बढ़ गई है, ये तो बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पर देखिए जो पारिवारिक जीवन है वो बिखर गया है, यानी तेरह का option number B the right answer. Okay, चलिए क्या होगा, पारिवारिक जीवन बिखर गया, इसमें सारे रिश्ते आपका शामिल हो जाता है। चलिए नेक्स्ट देखिए। नमस्कार, welcome to EduFiber education, मैं अजय सर आज आपके लिए JSSC CGL यानी पेपर वन आज का जो आपका अट्ठाईस तारीख का पहला पेपर हुआ है हिंदी का, उसका सोल्यूशन लेकर के आएगा, वो भी सबसे फास्ट अंदाज में और जबरदस्त तरीके से। तो चलिए सबसे पहले सोल्यूशन मिला लीजिए और देख लीजिए कि आपका हिंदी का स्कोर क्या रहा है। जिस प्रकार से हर एक सब्जेक्ट का आप लोग को यहाँ जबरदस्त धांसू तरीके से ट्रिक मिलता था, अब सॉल्यूशन लेकर के आ गया हूं। जी हाँ, बिल्कुल सॉल्यूशन। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि हमारा पहला हिंदी का क्वेश्चन क्या है। आपने गद्यांश तो बढ़िया से पढ़ लिया होगा ना, तो चलिए मिलाइए फटाफट अंदाज में कि आपका आंसर क्या होगा। तो लिख देखिए क्या है, Jharkhand general graduate level combined competitive examination जो तेईस का जो पहला आज का अट्ठाईस तारीख का सॉल्यूशन क्या है। तो सबसे पहले देखिए आते हैं पहला क्वेश्चन पे, जो आपका गद्यांश दिया हुआ है उसको आप, अरे चलिए उल्टा हो गया ये, अच्छा कोई नहीं, ऑपरेटर साहब थोड़ा जल्दबाजी में हो गया है तो मैं आपको बता देता हूँ मोबाइल से, ठीक है। आपको क्या करना है, गद्यांश को बढ़िया से पढ़ना है और गद्यांश को पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, उत्तर खोजना है। भाई सीधी उतना समय है नहीं, तो फटाफट अंदाज में बताते कि आपका आंसर क्या होगा, ए का क्या होगा, बी का क्या होगा, सी का क्या होगा। देखिए मोबाइल में है, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूं क्या होने वाला है। तो सबसे पहले देखिए क्या है कि मनुष्य पशुओं का प्रयोग किन किन कामों के लिए करता है। तो देखो आपको सारा ऑप्शंस को पढ़ लेना है। ऑप्शन नंबर जो है देखिए यहाँ पर क्या है, चलिए मैं छोटा कर लिया हूं, चलिए मैं भी टेढ़ा हो जाता हूं। देखिए मनुष्य पशुओं का प्रयोग किन किन के लिए कामों के लिए करता है, तो यहाँ पर सभी कामों के लिए करता है, यानी ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होने वाला है, ठीक है। राइट आंसर क्या होने वाला है, ऑप्शन नंबर डी होने वाला है। चलिए देखिए क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। ओके, थोड़ा सा इसको ये कर लेता हूं, छोड़ो। देखो अगला क्या, पशुओं को, सॉरी थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया ये हड़बड़ी के चक्कर में, इसको क्या करता हूं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूं, जूम कर लेता हूं। चलिए, पशुओं को प्रशिक्षित करने करते समय मनुष्य किसका ध्यान बिल्कुल नहीं रखते, किसका ध्यान नहीं रखते? तो चलिए आप लोग पढ़ लेना है, ऑप्शन नंबर जो है इसका भी डी हो गया, इसका भी क्या होगा, डी होगा, ध्यान रखिए आंसर डी। चलिए और तीसरा क्वेश्चन है कि मनुष्य को स्वार्थी क्यों कहा गया है, मनुष्य को स्वार्थी क्यों कहा गया है, तो इसका भी ऑप्शन क्या होगा, आपका डी होगा, ठीक है, फटाफट, क्योंकि मानव पशुओं का शोषण कर उनका प्रयोग मनोरंजन व आमोद प्रमोद के लिए करता है, ठीक है। चलिए अभी इनका देख लिए कि थ्री का भी क्या होगा, आपका डी होने वाला है। पशुओं की प्रजातियां लुप्त क्यों हो रही है, तो आपने गद्यांश को बढ़िया से पढ़ लिया है, तो वहां पर क्या होगा, आपका जो आंसर होगा वो बिल्कुल ए होगा, सॉरी इसका नहीं है, ए होगा, क्योंकि मानव ने इन पशुओं को निजी जीवन से वंचित कर दिया है, ठीक है, ये नहीं है। चलिए अगला है कि मनुष्यों को उनके अनुकूल आहार तथा, यानी क्वेश्चन नंबर पांच है, जलवायु का ध्यान दिए बिना ही उनका किया जाता है। क्या किया जाता है? तो यहां पर आपका जो आंसर होगा शोषण किया जाता है, ठीक है। आपने देख लिया, यानी एक से लेकर के पांच तक का सॉल्यूशन क्लियर है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब सीधा हो गया है ना। हाँ, अब छह से लेकर के दस प्रश्नों का उत्तर हम लोग फिर से गद्यांश को पढ़ने के बाद देंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या होने वाला है हमारा आंसर। तो आज, आज जो है आपको गद्यांश को पढ़ लेना है, ठीक है। चलिए नजर आ रहा है आप लोगों को, कमेंट करके बताएं फटाफट अंदाज में। चलिए, आज उन्नत देश किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? तो भाई जिस देश का औद्योगिकरण जो है बहुत तेजी से होता है उसे क्या कहा जाता है? उसे उन्नत देश कहा जाता है, यानी option number A will be the right answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विज्ञान ने मानव को किस प्रकार से बदल दिया है? किस प्रकार से बदल दिया? तो इसका ऑप्शन होगा सी होगा, नए नए उद्योगों से जो है उसको बदल दिया है, ठीक है। चलिए आठवां क्वेश्चन है, देश की प्रगतिशील के क्या मापदंड है? क्या मापदंड है भाई? तो देश का, उस देश का औद्योगिकरण उसका मापदंड है, यानी एट का option number A will be the right answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देश की उन्नति का वैज्ञानिक आविष्कारों से क्या संबंध है? तो यहां पर क्या आंसर होने वाला है? नाइन का option number B will be the right answer. देश की उन्नति वैज्ञानिक आविष्कारों पर ही क्या है, निर्भर है। तो फटाफट मिलाते जाइए और देखिए कि आपका स्कोर हिंदी में क्या रहा है, ठीक है। चलिए अगला देखिए कि पिछड़ा हुआ देश किसे कहते हैं। आपने अगर गद्यांश को बढ़िया से पढ़ा होगा तो आपको मालूम होगा कि जिस देश की उद्योग धंधा का स्तर नीचे हो वहां वो देश पिछड़ा हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर क्या होगा, निचले स्तर का औद्योगिकरण, यानी option number D will be the right answer. Okay, चलिए मिलाइए फटाफट। फिर आपका 11 से 15 के प्रश्न है, गद्यांश को बढ़िया तरीके से पढ़ना है और फिर आंसर को खोजते चले जाना है। तो चलिए खोजने के झंझट मैं ले लेता हूं और आपको आंसर बताता हूं, ठीक है। चलिए हाँ देखिए यहां पर जो आपका शब्द है क्या है, जघन्य। जघन्य क्या अर्थ क्या होता है? जघन्य का अर्थ होता है अति निंदनीय और बुरा, यानी option number A will be the right answer. Okay, अगला क्वेश्चन है बारहवां क्या है कि आज मानव किस अंधी दौड़ में शामिल है? किस अंधी दौड़ में शामिल है? तो भाई साहब आप हो चाहे हम हो चाहे कोई भी हो, वो आज के डेट में धन कमाने की अंधी दौड़ में पागल है। ऑप्शन नंबर इसका भी A will be the right answer. Okay, चलिए यह अंधी दौड़ पारिवारिक जीवन के लिए क्यों हानिकारक है? तो क्यों हानिकारक है? तो वो देखिए यहां पर option number, option number B होगा।
अब देखिए ये फंसने वाला है, दे दिया है उत्तर आपके सामने, क्या है कि अंधी दौड़ पारिवारिक जीवन के लिए क्यों हानिकारक है। अब आपने गद्यांश को अगर बढ़िया से पढ़ा होगा तो आप मारेंगे, क्या मारेंगे कि ये मारेंगे कि पारिवारिक रिश्तों में दरार आ गई है। क्यों? क्योंकि इस गद्यांश के बीच में है, तो आप ये मार देंगे। लेकिन ध्यान दीजिए भाई, यहाँ पर जब रिश्तों की बात कर रहे हैं तो भाई भाई भी तो रिश्ता है, यानी भाई भाई में दुश्मनी बढ़ गई तो फिर कंफ्यूज, इसको मारेंगे या इसको मारेंगे। फिर परिवार में एकता बढ़ गई है, ये तो बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पर देखिए जो पारिवारिक जीवन है वो बिखर गया है, यानी तेरह का option number B will the right answer. Okay, चलिए क्या होगा, पारिवारिक जीवन बिखर गया, इसमें सारे रिश्ते आपका शामिल हो जाता है। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इस दौड़ इस दौड़ का हाँ मानवीय संबंधों पर क्या प्रभाव पड़ा है। तो क्या प्रभाव पड़ा है, देखिए मानवीय संबंध टूट गए हैं, मानवीय संबंध घने हो गए हैं, मानवीय संबंध या फिर मानवीय संबंध मीठे हो गए हैं। इस दौड़ का मानवीय संबंधों पर क्या प्रभाव पड़ा है, तो वो ऑप्शन नंबर ए है कि मानवीय संबंध बिल्कुल टूट गए हैं, बिखर गए हैं। ठीक है, चलिए अगला देखिए कि धन की लालसा को रोकने के लिए क्या प्रयास करना चाहिए। तो धन के लालसा को रोकने के लिए हर स्तर हमें क्या करना चाहिए, प्रयास करना चाहिए, यानी 15 का A A is the correct answer. चलिए अगला है, आपको 16 से 20 जो प्रश्न देखने को मिल रहा है, इस गद्यांश को भी आपको क्या करना है, बढ़िया से पढ़ लेना है, फिर आपको उत्तर। चलिए यहां पर क्या होता है कि एक कुत्ता भूल चूक से कहां पर शीश महल में चला जाता है, मतलब जहां आईना बहुत सारा हो, हजारों हजारों आईना हो, वहां घुस जाता है। पहला कुत्ता के साथ क्या होता है और फिर दूसरे कुत्ते के साथ क्या होता है। पहला कुत्ता क्या होता है कि वो भौंकते भौंकते और सोच लेता है कि भाई साहब इतना सारा मेरा शत्रु, और फिर वो वहीं पे भौंकते लड़ते बिखरते वहीं पे वो सो जाता है या चोटिल हो जाता है। दूसरा कुत्ता क्या होता है, जब वो घुसता है उन्हें लगता है या इतना सारा मित्र मेरा, और फिर वो आमोद प्रमोद के साथ, खुशी के साथ, हर्षोल्लास के साथ अपना पूंछ को हिलाता है और खुशी पूर्वक फिर खेलते हंसते निकल जाता है। यही तो है। चलिए तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या है आपके सामने। पहला क्वेश्चन ये है कि दूसरा कुत्ता क्यों नहीं भौंका जी। तो जल्दी से बताइए क्या होने वाला है, क्यों? क्योंकि उसे लगा कि सभी, दूसरा कुत्ता क्यों नहीं भौंका, क्योंकि उसे लगा कि सभी कुत्ते उनके मित्र हैं, यानी 16 का ए सही है। 17 का देखिए, पहला कुत्ता क्यों भौंका जी, तो वो भी देखिए क्योंकि उसे लगा कि सारे कुत्ते उनके दुश्मन है। ठीक है, आपने देख लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ चलिए नेक्स्ट है कि अगर आप हंसेंगे तो दुनिया भी आपका साथ देगी, इसका अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है भाई साहब कि दुनिया हमेशा सुख में साथ देती है, ठीक है, यानी option number C will be the right answer. Okay, चलिए अगला है, इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? तो इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि यदि हम नम्रता से पेश आए तो सभी हमसे प्रेम पूर्वक व्यवहार करेंगे। हमें नम्र होना चाहिए, जी बिल्कुल। हमारा व्यवहार प्रेम पूर्वक होना चाहिए, जी बिल्कुल। तो ये तीनों का तीनों परफेक्ट बैठता है, यानी option number D will be the right answer. सभी विकल्प बिल्कुल सही हैं, ठीक है। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि पहला कुत्ता क्यों गस खाकर गिर पड़ा? क्यों? क्योंकि वो अन्य अन्य सभी विकल्पों के कारण वो थक गया था, है ना। Option number D will be the right answer twenty का। अब देखिए फिर अगला जो आपका गद्यांश है वो आपका 21 से लेकर के 25 तक है, जिसकी इस गद्यांश को पढ़ करके बढ़िया से आपको क्या करना है, उत्तर देना है। जी हाँ, सबसे पहले और सबसे सटीक तरीके से मैं आपको बता रहा हूं। अगर आप बोलेंगे कि सर इसका पूरा डिफाइन करके बताइए तो मैं आपको वो नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं, ठीक है। तो आइए देखते हैं, सबसे पहले देख लेते हैं सबसे इस क्वेश्चन को खत्म करके। चलिए, मनुष्य के शरीर को क्या बलिष्ठ बनाता है? तो मनुष्य को शरीर को बलिष्ठ बनाता है वो आपका शारीरिक परिश्रम। जी हाँ, जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे, परिश्रम नहीं करेंगे, तब तक आपका शरीर बलिष्ठ नहीं होगा, ठीक है। चलिए अगला है कि मनुष्य को सोने जैसा शुद्ध बनाने में कौन सहायक है? तो कौन सहायक है? तो वो आपका शरीर की दृढ़ता, मन की दृढ़ता, आंतरिक वृत्ति या कष्ट और पीड़ा। जी हाँ, अगर अपने आप को सोने जैसा निखारना है, सोने जैसा चमकना है, तो आपको कष्ट और पीड़ा को जूझना होगा, मेहनत करना होगा, परिश्रम करना होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि विपरीत परिस्थितियां किसका कारण बनती है? तो विपरीत परिस्थितियां जो है वो आपका मानवीय गुणों का विकास का कारण बनती है, ठीक है। चलिए अगला है 24 क्वेश्चन की विपत्तियों के बीच अपना मार्ग लेने की क्षमता कब उत्पन्न होती है? तो कब होती है? तो वो होती है बाधाओं से जूझकर, यानी आपका 24 का क्वेश्चन का बी आपका जो है राइट होगा, क्या? बाधाओं से जूझकर। चलिए थोड़ा सा स्क्रॉल करके ऊपर कर लेता हूं ताकि आपको क्वेश्चन सही ढंग से नजर आ जाए, ठीक है। अब देखिए लोहा इस्पात बनता है, इसका क्या कारण है? तो लोहा जो इस्पात बनता है उसका मुख्य कारण है क्या कि बलहीन बलवान बन जाता है। Option number C will be the right answer. मिलाओ, देर मत करो और सबसे पहले हमारे पास हर एक वीडियो का सॉल्यूशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन का सॉल्यूशन छूटे नहीं, ठीक है। चलिए फिर से हम बढ़ते हैं, आपका जो है 26 से लेकर के 30 तक के गद्यांश को पढ़ने के बाद आपका यहां पर पहला क्वेश्चन क्या आता है।
चलिए तो देखिए यहां पर आपका जो पहला क्वेश्चन है कि कल्पना से उत्पन्न दुख कौन से हैं? तो कल्पना से जो उत्पन्न दुख है वो आपका अभाव और असंतोष है। ठीक है, चलिए शब्द देखिए यहां पर अभाव है, अभाव का विलोम क्या होगा? अभाव मतलब क्या होता है? क्या होता है? अपने अंदर की कमी, अभाव मतलब कमी होता है। तो यहां पर इसका विलोम क्या होगा? यानी आपके पास कमी है या तो फिर इसका विलोम क्या हो जाएगा? जिसके पास प्रचुर मात्रा में कुछ हो, प्रचुरता होगी। ठीक है, चलिए अब देखिए लोभी मनुष्य का स्वभाव कैसे हो जाता है? तो लोभी मनुष्य का स्वभाव जो होता है वो क्या होता है भाई? लोभी प्राप्त वस्तु से सुखी नहीं होता, अप-, अप्राप्त वस्तु के बारे में चिंतित रहता है, वह हमेशा दुखी रहता है और विकल्पों में सभी सही है। तो जी साहब ये ए बी सी बिल्कुल सही है, यानी option number D will be the right answer. 28 का क्या हो जाएगा? डी होगा। ठीक है, तो मिलाइए फटाफट। अगला क्या है, चलिए थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेता हूं, ऊपर उठा लेता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। ठीक है, देखिए मन जब धन के लोभ में फंस जाता है तब क्या होता है भाई? तब होता है ये भी पाने की इच्छा, ये भी होता है, ये भी होता है, यानी तीनों जब सही है तो option number D will be the right answer होगा। ठीक है, चलिए तीस का देखते हैं, अभाव कल्पना से पीड़ित व्यक्ति के साथ क्या होता है? क्या होता है वो? तो वो होता है, ये भी देखने को मिलता है, उसका मन अभाव से भरा रहता है, किसी न किसी से प्रसन्न और न कोई प्रसन्न होता है, यानी ऑप्शन नंबर इसका भी डी बिल्कुल सही होगा, यानी सभी विकल्प बिल्कुल सही हैं। ठीक है, चलिए अब देखिए यहां पर ग्रामर पोर्शन से आपसे पूछा गया है, क्या पूछा गया है कि वचन में बदलिए। ठीक है, तो यहां पर क्या दिया हुआ? गुड़िया, गुड़िया का वचन क्या हो जाएगा? गुड़िया हो जाएगा। ठीक है, option number C will be the right answer. Okay, अब देखिए निम्नलिखित में से स्वागत का सही संधि विच्छेद क्या होगा? यानी होगा सुजोड़ आगत बराबर स्वागत। ठीक है, option number D will be the right answer. उसके बाद तैतीसवां क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि मुहावरे के लिए सही विकल्पों का अर्थ चुने। यहां पर मुहावरा दिया गया है, आपको आंसर बताना है। क्या है? कान खोलना, मतलब क्या होता है कि सावधान कर देना, है ना, सावधान कर देना। ठीक है, चलिए option number C will be the right answer. चलिए फटाफट अंदाज में सबसे पहले फास्ट और जो भी है सारा सॉल्यूशन आपको यही मिलने वाला हमारे EduFiber चैनल पे। तो 34 क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वाक्य के रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए दिए गए चार विकल्पों में से उपयुक्त विकल्प को क्या करना है, आपको चुनना है। कुमार को अपने पर अति गर्व है, किस पर? कौमार्य पर उसको अति गर्व है। ठीक है, चलिए 35 क्वेश्चन देखिए आपसे क्या पूछ रहा है।
लीजिए जी, पूछ रहा है कि निम्न शब्द के विलोम के लिए दिए गए चार विकल्पों में से उचित को चुनना है। विलोम पूछा गया है आपसे, तो यानी घमंडी का विलोम क्या हो जाएगा भाई साहब? वो हो जाएगा विनय। क्या हो जाएगा? विनय हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न शब्द के पर्याय के लिए दिए गए चार विकल्पों में से इनका पर्याय चुनना है। ऐहिक का क्या हो जाएगा? ऐहिक का हो जाएगा सांसरिक। ठीक है, इसका पर्याय पूछा है, विलोम नहीं, क्वेश्चन को ध्यान से देना है। ऐहिक है, ऐहिक शब्द का जो होता है वो आपका पर्याय यहां पर देखिए वो आपका होता है सांसरिक। Option number C will be the right answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिए गए वाक्यांश के लिए चार विकल्पों को उचित एक शब्द को चुनना है आपको, तो उसमें से जिसका मन अन्यत्र हो वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है अन्य मनस्क। क्या कहलाता है? अन्य मनस्क कहलाता है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन आपका जो पूछा गया है वो लिंग के बारे में पूछा गया है, लिंग में बदलना है। ठीक है, लिंग में बदलना है। यहां पर अब आपको देखने को मिल रहा है, क्या देखने को मिल रहा है? गठरी शब्द देखने को मिल रहा है। तो गठरी का क्या हो जाएगा? लिंग पूछा गया है ना, तो गठरी का हो जाएगा यहां पर क्या, जल्दी से बताइए। तो ये आपका होने वाला गट्ठर। क्या होने वाला है? गट्ठर। ओके, चलिए, यानी option number B will the right answer. 39 question क्या पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से उल्लास है। अगर आप गौर किए होंगे तो मैं आपको संधि पढ़ाया हूं, उसमें आपको मिलेगा उल्लास का सही संधि विच्छेद क्या होगा, यानी उत जोड़ लास बराबर उल्लास। ठीक है, option number A will be the right answer. Okay, तो आ रहा है ना मजा? अब आपको पता चल रहा है ना कि आपका स्कोर क्या है। अभी तक 40 क्वेश्चन हो गया है, तो आपको पता भी चल गया होगा कि मेरा स्कोर क्या रहा है। आपको भी कमेंट करके बताना है। जी हाँ, आपको भी ये कमेंट करके बताना, अगर आपको किसी प्रकार से लगता है कि ये आंसर त्रुटि है, किसी प्रकार की गलती है, तो कमेंट बॉक्स बिल्कुल खुला है आपके लिए। आप महाशय कमेंट कर दीजिएगा कि सर ये गलत है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है 40 क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपसे कि निम्न शब्द के विलोम के लिए दिए गए चार विकल्पों का उचित विकल्प को चुनना है। यहां पर दिया गया है साक्षर, साक्षर का विलोम शब्द क्या होगा? तो वो हो जाएगा निरक्षर। क्या हो जाएगा? निरक्षर। Okay, option number C will be the right answer. चलिए अगला देखिए, फिर यहां पर आपसे पूछा है क्या लिंग बदलिए, यानी उसका लिंग बताना है। ठीक है, क्या माली का क्या हो जाएगा? तो माली का हो जाएगा मालिन। ठीक है, चलिए option number A will be the right answer. फिर थोड़ा सा स्क्रॉल, स्क्रॉल कर लेते हैं क्वेश्चन ऊपर ताकि आपका सुविधा हो जाए। ठीक है, अब यहां पर देखिए, यहां पर हाँ।
क्वेश्चन क्या है, वचन में बदलना है। अब जैसे तोता, तोते, लड़की, लड़कियां, तो यहां पर आपसे क्या पूछा है, तितली। अब देखो यहां पर है तितला, तितलियन, तितलियां, तितले। चूंकि अगर आप वचन पढ़े हैं तो उसमें क्या होता है, जो आपकी बड़ी मात्रा रहती है हर्षई की, तो ये क्या होता है, अगर दीर्घी है तो इधर से हो जाता है, छोटी हो जाती है, माने यानी हर्षई हो जाता है, मात्रा लग जाता है। तो यहां पर देखिए आपको क्या दिखाई मिल रहा है, दीर्घई का मात्रा। मैंने आपको क्या बताया हुआ था कि जहां आपको दीर्घई हो और वचन में बदलना है तो इधर जाकर क्या हो जाता है, वो आपका हर्षई का मात्रा में परिवर्तित हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो यहाँ तितली का क्या हो जाएगा, तितलियां हो जाएगी। ठीक है, okay, option number C will be the right answer 42 का। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि वाक्य के अतिरिक्त, सॉरी, रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए दिए गए चार विकल्प में से एक को चुनना है। तो यहां पर है राजा दशरथ तीन रानियां थी, तो भाई यहां देखो के है, का है, की है, सही विकल्प क्या होगा, तो राजा दशरथ के, है ना, तीन रानियां थी। ओके, चलिए 44 का क्या होगा कि निम्न शब्द विलोम के लिए दिए गए चार विकल्पों में से उचित विकल्प चुनिए। क्या होने वाला है, उत्तम है, उत्तम। 44 का क्या होगा, अधम होगा। ठीक है, उत्तम का अधम। चलिए नेक्स्ट देखिए, एक ही क्वेश्चन है ना, चलो ठीक है। क्या है, जिसे करना आवश्यक हो, जिसे करना आवश्यक हो, यहां पर जो आवश्यक हो उसे क्या कहा जाता है, आवश्यक, अनावश्यक, अनिवार्य, अनिवश्यक। क्या कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है अनिवार्य, यानी करना ही है, 100% ये अनिवार्य है। ठीक है, यानी ये आवश्यक है जिसे करना। ठीक है, यानी option number C will the right answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीर का लिंग में चेंज करना है, यानी क्या हो जाएगा, वीर का वीरांगना, है ना। तो कवि का क्या होगा, चलिए महाशय आप कमेंट बॉक्स खुला है, आप कमेंट करके बताइए कि कवि का क्या हो जाएगा। ठीक है, चलिए ऑप्शन नंबर सी फिलहाल मिला लीजिए। अगला है, दिए गए मुहावरे के लिए विकल्पों का सही अर्थ को चुनना है। तो इसमें आपका दिया है तन को कपड़ा ना पेट को रोटी। ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन होगा भाई बहुत गरीब है, कुछ भी नहीं है। आपने सुना वो कन्हैया वाला गाना है, कृष्ण भगवान जो सुदामा के प्रति जो गाना गाया जाता है वो सुने हैं ना, हाँ वही है बिल्कुल। अगला देखिए, निम्नलिखित में से जगन्नाथ का संधि विच्छेद कीजिए, ये भी बताया हुआ मैंने, आप जाकर के देख लीजिएगा। तो क्या हो जाएगा वो, जगत जोड़ नाथ बराबर जगन्नाथ। ठीक है, चलिए option number C will be the right answer. अगला क्वेश्चन मिलाइए। अगला क्वेश्चन है, कि चंपत होना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? क्या होगा? तो यहां पर देखिए चंपत होना मतलब होता है भाग जाना, जी हाँ, ठीक है। चलिए अगला देखिए, दिए गए मुहावरों के लिए विकल्पों का सही अर्थ को चुनना है। कलई खुलना, कलई खुलना उसका अर्थ क्या होगा? कलई खुलना का अर्थ होता है सच्चाई का उजागर हो जाना। जी हाँ, दस के सामने मेरा कलई खुल गया, क्या? तो ये सच्चाई उजागर हो गया, मेरी सच्चाई सबको पता चल गई, कलई खुलना, ठीक है। चलिए option number A will be the right answer. अब फिर अगला है लिंग। चलिए अगला क्या है कि लिंग बदलिए कुत्ता का। बहुत इजी प्रश्न है। अब अगर हिंदी में नहीं सकोगे सीजीएल में लाने के लिए तो भाई मेरा दोष नहीं है, मैं आपको सारा चीज बताया और उसी से पूछा है। आशा करता हूं कि अगर आप पढ़े होंगे तो फिर हिंदी आपका बल्ले बल्ले है, ठीक है। तो फिलहाल मिला लीजिए, कुत्ता का क्या हो जाएगा बताइए कमेंट करके, कमेंट बॉक्स खुला है, तो आपका कुतिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कुतिया हो जाएगा। फिर देखिए यहां पर निम्न शब्द के विलोम के लिए दिए गए चार विकल्पों में से आपको सही का चयन करना है। अब देखिए यहां पर, यहां पर क्या है, सिख, सिख है, कौन सिख है देख लो, ये वाला नहीं है, ये सिख नहीं है, गलती मत करना आप, ठीक है। तो देखो यहां पर क्या है, सिख का क्या करना है, विलोम करना है। नग होगा, नगिन होगा, नक होगा या फिर नक होगा, क्या होगा? तो वो आपका सिख का जो होगा वो नख होगा, ठीक है। अब अगर आप चाहें तो कमेंट बॉक्स भर दीजिए सर, डिटेल में बताइए, मैं आपको समरी के साथ हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन फिर से वीडियो अपलोड कर दूंगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए, वचन बदलिए। 53 क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, सब्जियां। सब्जियां का क्या हो जाएगा भाई साहब, सब्जी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सब्जी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बस और चार क्वेश्चन, छह क्वेश्चन, ठीक है। चलिए वाक्य के रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए दिए गए चार विकल्पों में से उपयुक्त विकल्प को क्या करना है, चुनना है। अब यहां पर दिया गया है कि दुष्ट व्यक्ति सदा अपनी के प्रदर्शन के लिए तत्पर रहते हैं। किसके लिए भाई साहब? वो अपनी किसके लिए? दुष्टता के लिए हमेशा तत्पर रहता है, ठीक है। चलिए अगला है क्या कि निम्न शब्द के पर्याय के लिए, यानी उन्नति, उन्नति का पर्याय आपको करना है। यहां पर गौर करने वाली बात है, पर्याय पूछा है, विलोम नहीं। और विलोम सोच के क्या करते हैं आप लोग, वो गलती कर देते हैं, ठीक है। चलो तो यहां पर उन्नति के बारे में क्या होगा, तो उन्नति का आपका होगा प्रगति। क्या होगा? प्रगति, ठीक है। चलिए चलिए अब ये उन्नति का पर्याय हो गया, तो विलोम क्या होगा, ये भी कमेंट करके आपको बताना है, ठीक है। चलिए।
हाँ 56 में क्या पूछा है आपसे? पूछा है कि समाज में चली आ रही सुनी सुनाई बात, क्या पूछ रहा है? एक वाक्यांश के लिए चार विकल्पों में से उचित एक को चुनना है। क्या है? समाज में चली आ रही सुनी सुनाई बात को क्या कहते हैं शॉर्ट नाम में? है, अनेक शब्दों के एक शब्द, ये भी बताया हुआ है। तो बताएं क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? किंवदंती कहते हैं, दयावंती कहते हैं, शिवदंती या कामवंती, क्या कहते हैं? उसे किंवदंती कहते हैं। नहीं पढ़े हो कि समाज में बहुत सारी किंवदंतियां फैली हुई है, बहुत सारे बातें फैली हुई है, यानी 56 का option number A will be the right answer. Okay, चलिए अगला देखिए क्या पूछ रहा है कि वाक्य के रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए दिए गए चार विकल्पों में से सही विकल्प को क्या करना आपको चुनना है कि मूक व्यक्ति संकेत समझते हैं, उनसे भाषा में बोलो। भाई किस भाषा में बोलना है, किस भाषा में? क्योंकि वो मूक है, वो बोल नहीं सकता। जब वो बोल नहीं सकता तो हमारे बात को समझेगा कैसे? तो वो संकेत के माध्यम से समझेगा। यानी हम किस भाषा का प्रयोग करेंगे? हम करेंगे सांकेतिक भाषा का प्रयोग करेंगे। यानी सांकेतिक भाषा, option number D will be the right answer. क्यों? क्योंकि वो बोल नहीं सकता, हमें इशारों से बात करना होगा, यानी सांकेतिक भाषा का प्रयोग करना होगा। Option number D will be the right answer. Okay, चलिए 58 क्या पूछ रहा है आपसे कि निम्न शब्द के पर्याय, यानी पर्याय बताना है इसका। तो पर्याय जो होगा, कार्यालय का क्या होगा पर्याय, क्या होगा? तो वो आपका दफ्तर हो जाएगा, क्योंकि यहां पर ऑफिस वगैरह के बारे में पूछा गया है। ठीक है, चलिए और दो क्वेश्चन और आपका सीजीएल हिंदी में क्लियर। और आप बताएं कमेंट करके कि सर 60 में से आप कितना स्कोर लाए हैं। ठीक है, चलिए चलिए थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूं। हाँ जी, अब 59 क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि अनेक शब्दों के लिए एक शब्द युयुत्सु, क्या है? युयुत्सु। हाँ, युयुत्सु शब्द का अर्थ क्या है? क्या है युयुत्सु अर्थ का? तो युयुत्सु शब्द का अर्थ होता है युद्ध करने की इच्छा। क्या होता है? युद्ध करने की इच्छा युयुत्सा कहलाती है। ठीक है, option number B will the right answer. यानी लड़ाकू, युयुत्सु का अगर पर्याय देखेंगे तो लड़ाकू आएगा। क्या आएगा? लड़ाकू आएगा। यानी युद्ध करने का, जो लड़ने की इच्छा रखता है, युद्ध करने की इच्छा रखता है, उसको कहते हैं युयुत्सु। Okay, option number B will the right answer. मिला लीजिए, और एक क्वेश्चन बचा हुआ है, घंटी बजना चाहिए दिल में, है।
अब एग्जाम देकर के आ गए हो तो फटाफट मिला लो और अपना हिंदी में पक्के कर लो नंबर कि साठ में से क्या रहा है। अब देखिए अगला और अंतिम क्वेश्चन हिंदी में आपके लिए क्या है कि निम्न शब्द में पर्याय, भाई पर्याय देखो, पर्याय किसके लिए? तो वो हमारा पत्थर के लिए है, पत्थर के लिए। तो पत्थर के लिए यहाँ का पर्याय क्या होगा? वो होगा प्रस्तर। क्या होगा? प्रस्तर। प्रस्तर का अर्थ होता है पत्थर। जी हाँ, option number A will be the right answer. मैंने आपको सबसे पहले सबसे सटीक अंदाज में आपको हिंदी का सॉल्यूशन आपके लिए लेकर के आया हूं। तो आप क्या करें, सबसे पहले एग्जाम देके आए, हमारे EduFiber से जुड़ जाएं और सारा चीज फटाफट अंदाज में मिलाएं और अपना हिंदी में अपना नंबर को पक्का करते हुए देख लें, अपना सपना को पूरा करते हुए देख लें कि आपका हिंदी में क्या स्कोर रहा है। चलिए, आशा करता हूं कि आपको हमारा सॉल्यूशन अच्छा लगा हो। अगर किसी प्रकार की त्रुटि हो तो कमेंट बॉक्स में आप बता दें और मिला करके ये भी बताएं कमेंट करके कि आपका हिंदी में स्कोर क्या रहा है। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के सॉल्यूशन में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।